हलो दोस्तों नमस्कार, KP Teacher Academy अपका हर्दिक सो वागत है, आसा करते हों आप स्वास्त होंगे अच्छे होंगे दोस्तों आज हम बाल विकास सिच्छा साथ का 30 कोशन से से लगाएंगी जो कि सीटाट पर चाहिएंगे, बहुत ही महत्पूर होगा, बीटो को लाइक करें, जैसे आज सेर करें, चैनल को सस्क्राइब करें, ब्लाइगर को प्रैस करें जिससे की नाटिफिन माद दिम से आपको बीटो मिलती रहेंगी, तो आज कम फर्स कोशन स्टार्ड करेंगे अगला कोशन देखेंगे, बार्ले अवस्ता का समय होता है, जनम से पांच वर्सों तक बीए पांच वर्सी बारे वर्सी बारे वर्सी अठारे वर्सी अठारे वर्सी अधिक, तो कोशन पूचा गया कि बार्ले वस्ता का समय क्या होता है, यह कोशन में पूचा रहा है, उस बासा विकास का मनो बैग्यानिक सिद्धान्त किस ने दिया है? A.F.Ride, B.E.Colwork, C.E.Erection, D.E.C.O.M.S.K.I. तो कोशन में पूचा है कि बासा विकास का मनो सामाजिक, माफ कीजिए, मनो बैग्यानिक सिद्धान्त किस ने दिया है? या कोशन में पूचा है रहा है? तो जैसे कि बासा विकास का जो कोई मनो बैग्यानिक सिद्धान्त दिया गया है? वो है, चोमस्की की द्वारा दिया गया है? तो आंसर रेक्ट हो जागया है, हमें बारा D. अगला कोशन देखेंगे? कोशन थोड़ा बढ़ा है, कोई बात नहीं एडेश्ट हो रहा है फिर भी? सिच्छा में किन बातों की और बिसेश ध्यान देने की आवशक्ता है या दिया जाना चाहिए? या कोशन में पूछे यह रहा है, तो इसकी बात करते हैं? सामविक परंतु सम्भलिंगी कारों एबंग खेलों की विवस्ता की जानी चाहिए? और पाठि सामविक की क्रियाओं तथा या ब्रहमड वर्ट इसकाउटिंग विवस्ता विक की कोनी चाहिए? सिच्छण में खेल विदी एवं क्रिया विदियों का प्रियोग किया जाए तो अंसर एक्ट हो जाएगा? किया के हैं या मारा उप्रिक सभी Dैयद्स रोजाएगा अंकार क्वश्ण देखेंगी को क्या क्या है यह क्वश्चन प्उछा रहा है तो सक्वार्त करते हैं कि तीवर सारिक और क्रिया सीलता अभिवर्द्धी का जो काल माना गया है वह है बाले वस्ता तो आंसर को जागए हम यह बी अगलों कोशन देखेंगी वीडियो को लाइक करें जाई सेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें बैसे करें जिसकर नौटिक पनाती मां दिम आपको वृडियो प्विडियो प्लती रहेंगी खेंगी कोशन पे एलसा बड़ा है मैं कोशन देखते आ है पें निम्न न लगत किस्वरवस्ता में काम संबंदी वह उत्पन हो जाते हैं सिए वह बालक को समाज ब्रोधी प्रवर्ति एवं अनुप्योगी कार्यों की और प्रवर्ति करता है डिये नवीन अनुबवों द्वारा बालक के सम्वेगों का पुने प्रिसिच्छड देकर वह कर निराकर्ड किया कि बहें बालक को समाज ब्रोधी प्रवर्ति एवं अनुप्योगी कार्यों की और प्रवर्ति करता है तो आंसर जीजा करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखेंगे जोग देने के लिए किस ब्रवर्ति को अपनाना चाहिए तो कोशन पुछा रहा है तो जोग देने के लिए सिच्छा को बालक के चलेत्र रिमान में योदान देने के लिए सबसे जो बिदी होंगी बालक को नियमत रूप से नयतिक सिच्छा देकर और बालक की मूल प्रवर्तियों का दमन न करकी बालक की अच्छे विचारों होगा इच्छाओं प्रवर्तियों को प्रोसाइद करकी तो अंसर एक्ट हो जागा यहां पर उपर सभी D answer अगला कोशन देखेंगे Macdule एवं गिलफोर्ड ने बालकों की संख्या बताई है A है 10, B है 12, C है 14, D है 15 तो कोशन पूछा कि Macdule एवं गिलफोर्ड ने बालकों की संख्या कितनी बताई है यहां कोशन में पूछा रहा है तो इसके बात करते हैं Macdule और गिलफोर्ड ने बालक की संख्या 14 बताई गी है तो अंसर एक्ट हो जागा है यहां पर हमारा C अगला कोशन देखेंगे गिलफोर्ड ने संख्यों को कितने बर्ग बनाई है कोशन थो टो गुमागे देदियाqui कोशन पसी परकार से उठाए है उसनें गिलफोर्ड कैस्वगों कोशन की बनाई है रहा है कितने बर्गों में बाता है इस परकार से कौशन की चारा है तो B dim 1 पांच, CA 4, DA 3, तो गिलफोर्ट ने जो सम्वेगों की बर्ग बनाई है, बर्गों में बाटा है, वो है तीन बर्गों में, तो अंसरेक्ट हो जाए यहां पर मारा D, अगला कोशन देखेंगे, सहस्वावस्ता को सिखाने का आदर्सकाल, या सीखने का आदर्सकाल किसने माना है, ये क्रो एवं क्रो ने बीए एडलर ने सी ये वाट्सन ने डीए वलेंटाइन ने तो कोशन पुछाए कि सहस्वावस्ता को सीखने का आदर्सकाल किस ने माना है या किस मनुभग्यान ने माना है यह कोशन पुछा रहा है तो इसके बात करते हैं वलेंटाइन ने कहा है कि सहस सबस्ता में बन जाता है और सबसे अच्छा काल माना गया है तो अगला कोशन देखेंगे अधिगम को अधिगम को सगम बनाने वाले अनुखाव क्या है यह कुशन पुछा रहाए चुश के बात करते हैं अधिगम को सगम बनाने के लिए अविग्र्चयान आंत्री अगला कोशन देखेंगे कच्छा का अधिकार अधिनियम के अनुसार कच्छा चैसे आठ तक एक से चलिक बर्स में निरधारित कारी दिवसों की संख्या है कच्छा का अधिकार अधिकार अधिनियम के अनुसार कच्छा चैसे आठ तक एक से चलिक बर्स में निरधारित कारी दिवसों की संख्या कितनी है यह कोशिन पुछा रहा है तो जिसकी राइट टू एजिकेशन यह सिच्छा अधिकार के अधिनियम के अनुसार चैसे और आठ तक की एक सेच्छड कारी दिवसों में जो निरधारित संख्या की गई है वो 220 कारी दिवस संख्या बताई गई है यह मानी गई है तो आंसे एक सिख्यान का विकास होता हो और उसकी सुरचना की जाती है मिसे से बिसे किन्द्र कोने पर सीय विद्धिहारती केंद्रित से अध्यापक केंद्रित कि और व्पर्फ Forsch में से कोई नहीं तो क्उशिन पुछे जारा कि राश्री परचाना की रूप रहे हैं। जब बात की गई है कि ज्ञान इस्ताई हो और दिया जाना चाहिए। जिस्से कि इज्ञान का बिकास होता हो और उसकी स्रचना ہोती हो। जैसे कि ग्यान क्या है कि उसके किताबी कीड़ा ना बना की बच्चे को हमें उसके पार्ठिकर हमको बाहरी जीवन से हमें जोड़ना चाहिए जिसके उसका ग्यान इस्थाई हो तो आंसर एक्टर हो जाए यहां पर हमारा ए अगला कोशन देखेंगे बुद्धी का तरल मोजिक मॉडल किस ने दिया था यह कैटिल इater शी तर संट पर में तो कोशन के Nos यह हमारा एक अग्ला कोशन देखेंगे बच्चे के संगनत विकास हेतु उत्तम इस्तान है या खेल का मैदान बिये सवागर निसिये घर दिये बिद्याले एवं सिच्छा का बातरवर्ड तो कोशन पुछागा कि बच्चे के संगनत विकास हेतु उत्तम इस्तान क्या है या कोशन पुछागा रहा है तो बच्चे का जो संगनत विकास का सबसे उत्तमिस्तान है वो विद्ध्याले एवं कक्छा का वातरवर्ण है तो आंसर ही करेक्ट को जाए है प्रिमारा कि अगला कोशन देखेंगे कि सिच्छा मनुविक ज्यान का संबंध किसी से नहीं है कोशन नेगेटिम पूछा गया है अगला कोशन पूछा रहा कि सिच्छा मनुविक ज्यान का संबंध किसी से नहीं है यह कोशन पूछा रहा है तो इसके बात करते हैं यह पी अगला कोशन देखेंगे अगला कोशन देखेंगे कोशन को सीखने में पहली अबस्ता होती है कोशन को सीखने में जो पहली अबस्ता मानी गी है अगला कोशन देखेंगे अगला कोशन देखेंगे अगला कोशन देखेंगे बाले अबस्ता की बिस्ता नहीं है ये विकास में इस्थरता बी ये यथारतवादी दस्टी कॉड देखेंगे अधिगम में ती बरता दी अप्रक्स में से कोई नहीं तो कोशन पुछा गा कि बाले वस्ता में कौन सी विस्ता नहीं है ये कोशन बुचा रहा है तो कोशन नेगेटिव में पूचा गया है अधिगम में ती बरता भी होती है ये तीनों अंसर पॉजिटिव में तो ये नहीं होंगे हमारे कोशन नेगेटिव में पूचा गया है उप्रक्स में से कोई नहीं तो आंसर मारा डी हो जाएगा अगरा कोशन देखेंगे वह उच्छारण करने की योगिता सिसू किस आयू में प्राप्त कर लेता है एक वरस तक बी तीन वरस तक सी चार वरस तक डी छे माह तक तो कोशन पुछा रहा है कि बोलने वह उच्छारड करने की योगिता सिसू किस आयू में प्राप्त कर लेता है यह कोशन पुछा रहा है उसके बात करती है यह एक बरस तक बच्चा है जो की सिसू है वह बोलने वह उच्छारड करने की योगिता प्राप्त कर लेता है तो अंसर रख लोगा है, यहापे हमारा A अगला कोशन देखेंगे, बीडियो को लाइक करें, जैसे हैं सेयर करें दोस्तों कोशन देखती है किसे सिद्धान्त की अनुसार बालक का विकास सिर से पैर की दिसा में होता है A. विकास करम का सिद्धान्त B. विकास दिसा का सिद्धान्त C. एक एक करण का सिद्धान्त D. परस्पर समंद का सिद्धान्त तो कोशन पुछा रहा कि कि सिद्धान्त की अनुसार बालक का विकास है वो सिर से पैर की दिसा में होता है यह कोशन में पुछा रहा है उसके बात करते हैं पर कि विकाज इसार सिद्धानत है जो कि सिर्ष से पैर की दिसामे होता है तो अंसर वारा खरेक्टर याँ पर वारा बी अगला कोशन देखेंगे किस मनोगनिक के अनुसार बुद्धी मान माता पिता के बच्चे सादरर और मंद बुद्धी माता पिता के बच्चे मंद बुद्धी होते हैं इसी परकार साररिक रचना की दश्टी से भी बच्चे माता पिता के समान होते हैं तो कोशन पुछारा कि किस मनुवेगनिकने के अनुसार बुद्धी मान माता पिता की बच्चे बुद्धी मान और सादर्ड माता पिता की बच्चे सादर्ड और मद या मंद बुद्धी माता पिता की बच्चे मंद बुद्धी होते हैं इसी प्रकार सारी गचना की दश्टी से सभी बच्चे या दश्टी से भी बच्चे माता पता की समान होती है यह कुछन पुछा रहा कि यह कतन किसने दिया या किसने कहा है तो उसके बात करते हैं कुछन के कोडिंग यह कतन दिया गया सोरंशन ने अगला कोशन देखेंगे स्राजनात पुक्ता तथा बुद्धी में निम्री लुक्त में से किस प्रकार का संबंध है यह कोशन में पुछा यह रहा है जो पर आंसर पुक्त हो जाएगा बिवेदे तक है तो आंसर पुक्त हो जाएगा पी अगला कोशन देखेंगे को निम्री लुक्त में से कौन सा कारक स्राजनात पुक्ता के सम्म Next 2 आख्ता स्रजनात्पता से सल्मधत नहीं है इसा क्या अगला अगा wrist देखेंगे के था नीयां बढ स्रजनात्मक्त्ता तथा बुद्द्ध के मद्युर थाय जय किस नकी थी एक गौझल्शा ऍवं जक्शन की थे तो कुछन में कुछा गहा कि सरेनात्मक्त्ता तथा बुद्धी के मद्युर थाय संब्सक्राइब Рाइनिक ने या किस मनोबेग गैन के सबसे पहले या सरप्रत्म की थी या कोशन में पूछ आ रहा है तो देखिए बात करते हैं आपके कि गैजल्स वा जैक मैंने सबसे पहले की थी तो आंसर या करेक्ट हो जागा है हमारा ए अगला कोशन देखाएंगे बिद्यार्तियों में अधिगम उत्पन करने हितू निम्न लखत में से कौन सी प्रविदी उप्योगी प्रविदी नहीं है अच्छा में अविसारी प्रश्णों को पूछना संपूर से अंसकी और सिच्छक प्रविदी उप्योगी प्रविदी नहीं है और सिच्छक प्रविदी उप्योगी नहीं है निम्न लखत में से कौन सी सिच्छड नीती प्रविदी नहीं है और सिच्छक प्रविदी नहीं है निम्न लखत में से कौन सी सिच्छड नीती प्रविदी नहीं होगी निम्न लखत में से कौन सा कथन बुद्धी के संदर में असत्य है पूछा गया है तो यह हमें बुद्धी मानम मुल्य को निर्दारित करने की योगिता है यह बुद्धी नवीन साथ बातावड की साथ समायुजन करने की यह पूछा गया है तो कौशन में असत्य गत्न पूछा गया है बुद्धी के बात करती हैंपि कि बुद्धी मानम मुल्य को निर्दारित करने की योगिता है तो यह बुद्धी अगला कौशन देखेंगे तो कोशन पुछा रहा है तो उसके बात करती है करें जो कि प्रवंधन की अंत्रगत मूल्यांक करें पर हमारा डी दोस्तों से सरम आपने उस्क्राइब करें जैसे लिए व्यूर्य से अपको मिलती रहेंगी तो मिलती हैं कि जैन दोस्तों बंद मात्रम